तो दोस्तों आज मैं आ गया हूँ रांची और रांची में एक शोरूम मुझे मिला। काफ़ी अच्छा कलेक्शन है, तीन कार यहाँ लगी हुई है और प्राइस एकदम मस्त मस्त है। तो पूछते हैं भैया से क्या रेट है तो और कितने में ये हमें मिलेगा और फाइनेंस होगी या नहीं, सारी जानकारी हम लोग लास्ट में देखेंगे। तो सबसे पहले चलिए शुरू करते हैं सीधे गाड़ी में और क्या प्राइस रहेगा सब जानकारी ले लेते हैं। तो भैया आपका नाम क्या है?
तो मेरा नाम मोहित है और चलिए शुरू करते हैं।
सीधे कार से, कहाँ से? ये वाली या फिर वहाँ से?
ये यहीं से चलिए शुरू करते हैं।
यहीं से चलिए शुरू करते हैं। तो ये हुंडई की आई टेन है।
हाँ, एकदम ब्रांड न्यू आई टेन। चलिए आपको अंदर इंटीरियर दिखा देता हूँ।
अच्छा भैया ये चली कितनी है?
ये लगभग संतानवे किलोमीटर चल चुकी है।
संतानवे हजार।
हाँ, संतानवे हजार किलोमीटर।
अच्छा, तो इसमें चारों पावर विंडो मिलेगा, पावर steering और एसी भी है ना?
इसमें आपको चारों power window, power steering, एसी भी,
अच्छा, ये फाइव सीटर होगी ना भैया?
फोर सीटर।
अच्छा, तो टायर की हालत क्या है? टायर तो काफ़ी अच्छी लग रही है, लेकिन मिट्टी सेवेंटी परसेंट।
टायर टायर अभी भी होगी शायद सेवेंटी परसेंट।
ये वाली भी टायर हम लोग देख लेते हैं। तो भैया इधर आ जाइए, क्या प्राइस रहने वाली है इसकी?
इसका प्राइस हम लोग रखे हैं दो लाख पचास हजार।
अच्छा, और कुछ थोड़ा बहुत कम?
हाँ, अगर आपके व्यूअर्स आते हैं तो थोड़ा मोड़ा कम किया जाएगा।
अच्छा, तो आप लोग आइए और भैया से मिलिए। कॉन्टैक्ट नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और आके देख लीजिए, कुछ कम होती है तो। तो भैया हम लोग पूछना भूल गए कि तो भैया ये कौन सी साल की है?
तो ये गाड़ी दो हज़ार बारह की है, हजारीबाग नंबर है।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो चलिए नेक्स्ट गाड़ी देखते हैं। तो भैया ये बोलेरो, ये बोलेरो कौन सी साल की भैया?
ये है महिंद्रा बोलेरो। ये ये बोलेरो दो हज़ार सात सात की है।
अच्छा, और कितने चली है?
ये लगभग चल चुकी है अभी दो लाख किलोमीटर।
अच्छा, और टायर भैया थोड़ा ख़राब लग रहा है, चेंज करके दीजिएगा।
हाँ, आइएगा तो चेंज कर देंगे।
अच्छा, और भैया ये तो लॉक है, तो पीछे वाली टायर की भी हालत ख़राब है और एक ही टायर थोड़ी सी अच्छी लग रही है, है ना? तो भैया क्या प्राइस रहने वाला है इसका?
इसका प्राइस हमने दो लाख रखा है,
कुछ कम?
कुछ कम, थोड़ा बहुत कम हो जाएगा।
कुछ अच्छा, तो आप लोग भैया से कांटेक्ट कर लीजिएगा। बोलेरो डी आई दो हज़ार सात मॉडल, सात मॉडल बोले ना कि आठ बोले?
हाँ दो हज़ार सात मॉडल।
अच्छा सात, थोड़ा बहुत कम हो जाएगा। तो चलिए अब सबसे कम प्राइस वाली गाड़ी की तरफ आते हैं, जो कि भैया हमें बताए ये मस्त है। तो
ये हमारे पास सबसे सस्ती गाड़ी है।
और एक्सीडेंटल भैया,
एक्सीडेंटल नहीं, एक्सीडेंट नहीं हुआ है, हल्का फुल्का डेंट ये सब सब ठीक करवा के मिलेगा आपको।
ये हल्का फुल्का ये दिख रहा है, ये सब करवा के दीजिएगा। इसका भी टायर मुझे खराब लग रहा है भैया, टायर चेंज हो जाएगा ना?
टायर सब सब नया डाल के देंगे।
तो भैया इसका प्राइस क्या रहने वाला है?
इसका प्राइस सबसे सस्ती कार है ये हमारे पास तीस हजार रुपये में दे देंगे हम।
कुछ, कुछ बहुत कुछ थोड़ा मोड़ा कुछ कम हो जाएगा?
हाँ पच्चीस हजार तक दे देंगे।
तो पच्चीस हजार में दे दीजिएगा,
हाँ पच्चीस हजार में मिल जाएगा,
हम ही ले ले। <laughs>
ले लीजिए।
अच्छा ठीक है। तो ये रही दोस्तों ये कार की सारी कार की मैंने डिटेल्स दे दी है। अब सीधे मुद्दे की बात करते हैं। तो भाई ये जितने भी कार आप लोग देखे, ये बेचने वाली कोई भी कार नहीं है, ये घर की कार है। और ये मैंने फर्स्ट टाइम कार खरीदा था तब ये मैं लिया था, और मैंने क्या गलती किया वो मैं आपको इस वीडियो के जरिए आपको बताता हूँ। तो जिस तरह से दोस्तों आप लोग जो सोच रहे हैं कि सस्ती मिल जाएगी तो हमारे लिए अच्छी होगी, तो उसी तरह से मैंने भी सोचा था कि सस्ती कार ले लूँ। तो ये मुझे साठ हज़ार की पड़ी थी, और इस गाड़ी में समस्या मत ही पूछो तो ही अच्छा रहेगा। और मैं आप लोगों से बोलूँगा बोलूँगा कि ऐसे सस्ती गाड़ी मिलेगी तो वो आप लेना भी मत। अगर आप सीखना चाहते हो तो ही आप लो, वरना मत लो, वही अच्छा रहेगा। इसकी हालत मैं दिखाता हूँ, देख लो, देख ली, ये है इसकी हालत भाई। जब मैं इसे लेके आया ना, सौ किलोमीटर भी नहीं चली और इसकी इंजन सीज होगी। बताओ भाई, सोच के कैसा लगता है जब फर्स्ट गाड़ी खरीदो पैसा जमा करके और ऐसे लेके आओ और सौ किलोमीटर भी ना चले और इंजन की वाट लग जाए तो फिर मज़ा ही आ जाए। और ये गाड़ी मैं दो हज़ार पंद्रह या सोलह वही लगभग में लिया था, तब से ये खड़ी ही है। हाँ इंजन अभी चालू है, लेकिन हम लोग चलाते नहीं हैं इसको। इसको हम लोग स्पेशल उन भाइयों के लिए ये है जो कि जिसको गाड़ी काफ़ी कम मिलती है, तो ये गाड़ी हमने सिर्फ चूहों के लिए खरीदी है। <laughs> तो ये देखो यार, चूहा लोग इसमें ऐश करते हैं। हमने सीट निकाल दी क्योंकि सीट चूहा पूरी तरह से बैंड बजा चुका था। तो अगर आप लोग गाड़ी सीखना चाहते हो तो ही ऐसी सस्ती गाड़ी खरीदना, वरना मत ही खरीदना।
और इंजन की हालत देखो, ये देखो। तो ये जो है ये मेरा भाई है, <laughs> इसीलिए वीडियो में थोड़ा कॉमेडी भी हो रहा था। तो गाड़ी जब भी लोगे थोड़ा सोच समझ के खरीदना, अगर पैसा आप लगाते हो तो ध्यान देना। और विशेषकर उन भाई लोग जो मिडिल क्लास वाले लोग हैं जो चाहते हैं कि गाड़ी लें और उन्हें कहीं से पता चलती है कि यार सस्ती में मिल रही है, बीस तीस हज़ार में गाड़ी चालीस हज़ार में मिल रही है, चलो उठा लेते हैं। ऐसी गलती मत करना यार। एक लाख से नीचे की गाड़ी तो लेना भी मत। अगर लोगे तो वही लोग लो जो सीखना चाहते हो। यह देखो गाड़ी की हालत, पूरी तरह से कबाड़ है। तो ये सारी गाड़ी अपनी गाड़ी है, इसीलिए मैंने नंबर प्लेट जो है वो ढक दिया है। और इसके बारे में तो पूछो मत, ये चलती जरूर है लेकिन इसे कोई लेके जाएगा क्या टाउन में? <laughs> कोई नहीं लेगा ना। ये सिर्फ चूहों की गाड़ी है, वही लोग चलाते हैं। <laughs> तो बताओ क्या बोलना चाहोगे बीस तीस हजार वाली गाड़ी में? सुधर जाओ और कुछ नहीं, ऐसी गाड़ी मत लेना वरना मेरे जैसे मेरे जैसे भुगतोगे।
कार है
वैसे साठ सत्तर हजार लगा के बाइक ले लेता तो मजा आ जाता है, पीछे तो किसी को बैठा पाते ना।
कार।
अब इसमें देखो किसको बैठाओगे, सिंगल सीट है।
तो आइए आपको इंटीरियर दिखा देता हूँ।
अच्छा दिखाओ दिखाओ इंटीरियर दिखाओ।
<laughs>
तो ये है जी इंटीरियर, जिसमें परफ्यूम लगाने की जरूरत नहीं है, बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है चूहों की। छी छी छी, बंद कर बंद कर बंद कर बंद कर, बड़ी गंदा महक रहा है, बंद करो।
ये आप लीजिएगा तो इसमें हम लोग बेड लगा के देंगे।
बेड लगा के।
हाँ के साथ।
और कितने प्राइस में?
प्राइस पच्चीस हजार।
वाह, हाँ तो प्राइस फिक्स है भाई, देख लो, कांटेक्ट करना जरूर, हम लोग दे देंगे, इसको बेड लगा के देंगे। <laughs> तो ऐसी गाड़ी मत लेना, बस ये नॉलेज के लिए हम हमने वीडियो जो है वो बनाया, और ये वीडियो मुझे काफ़ी पहले बनानी चाहिए थी ताकि लोग ऐसा ना कर पाए, लेकिन फिर तीनों गाड़ी एक जगह आती नहीं थी ना, इसलिए तो तीनों का भी हम लोग लाइन लाइन लगा दिए हैं। ये तो मैं फर्स्ट लिया था, फिर वो सेकंड हुआ मेरी बाइक है, नंबर है। <laughs> अरे यार उसमें नंबर। <laughs> अच्छा चलो कोई बात नहीं।